Hello everyone, welcome again in learn with dritiman. बच्चों आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास टेन का चैप्टर नंबर टेन खनिज व ऊर्जा संसाधन। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, खनिज का क्या अभिप्राय है? खनिज जो होता है उसका अभिप्राय क्या है? तो खनिज वो है खनन क्रिया द्वारा प्राप्त मानवोपयोगी रासायनिक और भौतिक पदार्थ। यानी खनन क्रिया के द्वारा जितने भी मानव के उपयोग में आने वाले रासायनिक और भौतिक पदार्थ जो निकाले जाते हैं वो खनिज कहलाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्पत्ति के आधार पर खनिजों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? उत्पत्ति के आधार पर खनिजों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? तो आप बहुत अच्छे से जानते हैं, ये आपके जैविक और अजैविक, जिनको बायोटिक और अबायोटिक कहा जाता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, रासायनिक गुणों के आधार पर खनिजों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? रासायनिक गुणों के आधार पर खनिजों को कितने भागों में वर्गीकृत किया जाता है? तो वो आपके हैं धात्विक और अधात्विक। धात्विक में लौह और अलौह धातुओं के तौर पर भी इनको और वर्गीकृत किया जा सकता है, धात्विक और अधात्विक, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लौह खनिज के उदाहरण हैं। लौह खनिज के उदाहरण कौन कौन से हैं? तो लौह अयस्क, क्रोमाइट, पायराइट, टंगस्टन, कोबाल्ट, ये सभी क्या हैं? ये लौह खनिज के अंतर्गत आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलौह खनिज के उदाहरण हैं। अलौह खनिज कौन से हैं? जिनमें लोहे का अंश नहीं पाया जाता है, जैसे सोना है, चांदी, तांबा, जस्ता, बॉक्साइट, टीन, मैग्नीशियम, ये सभी क्या हैं? यह अलौह खनिज के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधात्विक खनिज के उदाहरण हैं। अधात्विक खनिज के उदाहरण कौन कौन से हैं? चूना पत्थर, डोलामाइट, डालोमाइट, अभ्रक और जिप्सम। चूना पत्थर, डोलामाइट है मेरी जानकारी में ये, और अभ्रक और जिप्सम। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊर्जा खनिज किसे कहा जाता है? ऊर्जा खनिज किसे कहा जाता है? तो ऊर्जा खनिज कौन कौन से हैं? ऊर्जा खनिज जिनसे ऊष्मा और ऊर्जा प्राप्त हो, वो सभी खनिज जिनसे ऊष्मा और ऊर्जा प्राप्त होती है वो क्या कहलाते हैं? ऊर्जा खनिज कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ऊर्जा खनिज को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? ऊर्जा खनिज को कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? तो कितने भागों में वर्गीकृत किया गया है? ईंधन और अणुशक्ति खनिज। ईंधन खनिज और अणुशक्ति खनिज के तौर पर इनको और वर्गीकृत किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ईंधन खनिज के उदाहरण कौन कौन से हैं? ईंधन खनिज के उदाहरण क्या है? कोयला हो गया, पेट्रोलियम गैस हो गई, ये सब, ये किस प्रकार के एग्जाम्पल हैं? ये ईंधन खनिज के हैं, जो डायरेक्टली ईंधन के तौर पर लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अणुशक्ति खनिज के उदाहरण क्या है? अणुशक्ति खनिज के उदाहरण कौन से हैं? यूरेनियम हो गया, थोरियम हो गया, बेरिलियम, इल्मेनाइट, इसमें क्या है? अणु स्तर पर इनसे ऊर्जा प्राप्त की जाती है की जाती है, इस वजह से इसको अणुशक्ति खनिज के तौर पर जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में कितने खनिज पाए जाते हैं? भारत में जो टोटल खनिज होते हैं उन कितने खनिजों का खनन किया जाता है, कितने खनिज सामान्य तौर पर देखे जाते हैं? तो वो आपके 89 जो हैं नवासी खनिज हैं, जिसमें से बावन अधात्विक हैं, दस धात्विक हैं, तेईस सूक्ष्म खनिज हैं और चार ईंधन खनिज के तौर पर वर्गीकृत किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निर्माण सामग्री व ईंधन खनिज भारत के सकल घरेलू उत्पाद का कितना प्रतिशत भाग है? सकल घरेलू उत्पाद का मतलब जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, है ना। निर्माण सा, निर्माण सामग्री यानी जैसे आपका सीमेंट बजरी वगैरह हो गया, उधर ईंधन खनिज है ना, ईंधन खनिज कौन से हैं? चाहे पेट्रोलियम गैस हो गई या फिर कोयला हो गया या फिर थोरियम हो गया या फिर यूरेनियम हो गया या फिर थोरियम हो गया, ये सभी क्या हैं? ईंधन खनिज है। तो इनका जो टोटल सकल घरेलू उत्पाद में कितना प्रतिशत भाग होता है? तो ये आपका मात्र 3.4 प्रतिशत भाग इसमें होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निर्माण सामग्री व ईंधन सामग्री ईंधन खनिज भारत के औद्योगिक उत्पाद का कितना प्रतिशत भाग है? टोटल जीडीपी में वो कितना हिस्सा बनाते हैं, यानी उनकी वैल्यू कितनी, वैल्यूएशन कितनी होती है वो अलग है। लेकिन जब निर्माण सामग्री और ईंधन खनिज भारत के औद्योगिक उत्पाद का जब प्रतिशत निकाला जाता है तो वो अलग होता है और वो लगभग 11 प्रतिशत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वर्तमान औद्योगिक अर्थव्यवस्था का आधारभूत स्तंभ यानी लौह अयस्क। हमारे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि वर्तमान औद्योगिक अर्थव्यवस्था का आधारभूत स्तंभ किसे कहा जाता है? तो लौह अयस्क का जो खनिज जो होते हैं, लौह खनिज जो होते हैं वो यहाँ पर सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होते हैं। और ये किस प्रकार की चट्टानों से प्राप्त होते हैं, यानी वर्तमान औद्योगिक अर्थव्यवस्था का जो आधारभूत स्तंभ जिसे कहा गया है वो किस प्रकार की चट्टानों से प्राप्त होते हैं? तो वो होते हैं आपके आग्नेय चट्टानों के द्वारा। ठीक है, आग्नेय चट्टानों के द्वारा सबसे ज्यादा लौह अयस्क प्राप्त होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, लौह अयस्क भंडार के आधार पर भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? लौह अयस्क भंडार के आधार पर मतलब कितना ज्यादा लोहा हमारे देश में मिलता है विश्व के कंपैरेटिवली, तो देखिए दूसरा विश्व में सब दूसरा सबसे बड़ा देश है जहाँ दूसरा सबसे ज्यादा लोहा मिलता है। पहले नंबर पर रूस आता है और दूसरे नंबर पर भारत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में लौह अयस्क के कितने प्रकार पाए जाते हैं? भारत में जो लौह अयस्क हैं उसके कितने प्रकार पाए जाते हैं? तो ये आपके पाँच प्रकार हैं, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट, सेडेराइट और लेटेराइट। ठीक है, भारत में लौह अयस्क के पाँच प्रकार हैं, मैग्नेटाइट, हेमेटाइट, लिमोनाइट, सीडेराइट और लेटेराइट। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लौह अयस्क भंडार संपूर्ण विश्व के लौह अयस्क भंडार का कितना प्रतिशत भाग है? भारत में जो लौह अयस्क भंडार है वो संपूर्ण विश्व के कंपेरेटिवली देखा जाए तो कितने प्रतिशत भाग है पूरे विश्व का? तो वो आपका 20 प्रतिशत भाग अकेला भारत में है। ये करीबन कितना है? 2300 करोड़ टन लौह अयस्क यहाँ पर भंडार अवेलेबल है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में किस प्रकार का लौह अयस्क सर्वाधिक पाया जाता है? भारत में किस प्रकार का लौह अयस्क सर्वाधिक पाया जाता है? तो किस प्रकार का पाया जाता है? हेमेटाइट। हेमेटाइट का जो लौह अयस्क है, हेमेटाइट रूप में जो पाया जाता है वो सबसे ज्यादा पाया जाता है, यानी 85% हिस्सा जो है भारत में वो हेमेटाइट प्रकार का लौह अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हेमेटाइट में लौह अंश कितनी मात्रा में पाया जाता है? देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चंस रिपीट होते हैं, तो इसका ध्यान रखिएगा। हेमेटाइट हमारे देश में सबसे ज़्यादा पाया जाता है और उसमें भी लोहे की मात्रा कितनी होती है, तो लौह अंश की मात्रा उसमें 70 से 80 प्रतिशत तक होती है। इसी वजह से ये बहुत अच्छी प्रकृति का लोहा माना जाता है। ठीक है, तो 70 से 80 प्रतिशत हेमेटाइट में लोहा अंश पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में लौह भंडार का कितना प्रतिशत मैग्नेटाइट का भंडार है? भारत में लौह भंडार का कितना प्रतिशत मैग्नेटाइट का भंडार है? देखिए हमारे यहाँ पे सबसे ज्यादा हेमेटाइट पाया जाता है, दूसरे नंबर पे मैग्नेटाइट पाया जाता है जो कि करीबन आठ प्रतिशत है। कितना है? आठ प्रतिशत। और इसके अलावा जितने भी हैं वो बाकी प्रकार जो पाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, मैग्नेटाइट में लौह अंश की कितनी मात्रा पाई जाती है? देखो सबसे अच्छा जो होता है लौह अयस्क वो कौन सा है? हेमेटाइट है। और मैग्नेटाइट, मैग्नेटाइट की बात करें तो उसके कंपेरेटिवली कम है, लेकिन फिर भी 60 से 70 परसेंट तक इसमें लौह अंश पाया जाता है। कितना पाया जाता है? 60 से 70 परसेंट, जबकि हेमेटाइट में 70 टू 80 परसेंट तक पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में किन राज्यों में मुख्यतः लौह अयस्क पाया जाता है? भारत में किन राज्यों में मुख्यतः लौह अयस्क पाया जाता है? तो आपका उड़ीसा हो गया, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, गोवा, झारखंड और झारखंड, ये पाँच स्टेट तो ऐसे हैं जिनमें सर्वाधिक लौह अयस्क पाया जाता है और उसी क्रम में ही लिखे गए हैं। यानी उड़ीसा में सबसे ज्यादा, यानी भारत में सबसे ज्यादा अगर लौह अयस्क पाया जाएगा तो कहाँ पाया जाएगा? उड़ीसा में। दूसरे नंबर पे कर्नाटक आता है, तीसरे नंबर पे छत्तीसगढ़, चौथे नंबर पे गोवा और पाँचवें नंबर पर झारखंड आता है। ठीक है, तो ये सबसे ज़्यादा ये जो पाँच स्टेट हैं इनमें सबसे ज़्यादा लौह अयस्क पाया जाता है। इसके अलावा जो है आंध्र प्रदेश, जिसमें तेलंगाना जो क्षेत्र है, देखिए तेलंगाना अलग स्टेट भी है, लेकिन आंध्र प्रदेश में जो तेलंगाना क्षेत्र है वहाँ पर लौह अयस्क पाया जाता है। दूसरा तमिलनाडु में सलेम जिला है, वहाँ पर भी काफ़ी मात्रा में मिलता है लौह अयस्क। राजस्थान के अंदर उदयपुर, जयपुर, भीलवाड़ा और अलवर में मिलता है और हरियाणा के अंदर महेंद्रगढ़ में लौह अयस्क पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में सर्वाधिक लौह खनिज भंडार किस राज्य में स्थित है? देखिए हमने अभी बात की थी सर्वाधिक लौह खनिज भंडार किस राज्य में है, तो वो आपके उड़ीसा में है। यानी 30% जो टोटल भारत का जो लोहा खनिज पाया जाता है, लोहा अयस्क पाया जाता है, उसका 30% अकेले उड़ीसा में पाया जाता है। लेकिन जब उत्पादन की बात करें तो टोटल जो उत्पादन होता है वो करीबन 28% होता है। टोटल भारत में होने वाले उत्पादन, लौह उत्पादन का 28% जो भाग है वो उड़ीसा में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में दूसरा सबसे अधिक लौह खनिज भंडार किस राज्य में स्थित है? तो हम जानते हैं कर्नाटक दूसरे स्थान पर आता है, जिसमें टोटल भारत का 25% जो लोहा है वो कर्नाटक में मिलता है और उत्पादन यहाँ पर 26% लोहे का किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसी तरह लोह भारत में लौह खनिज भंडार के आधार पर तीसरा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? हमने पाँच राज्यों की बात की थी और तीसरा राज्य कौन सा है? छत्तीसगढ़ है, जिसमें 16% खनिज भंडार लोह अयस्क के पाए जाते हैं और उत्पादन का 15.02% उत्पादन यहाँ पे लोह अयस्क का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में लौह खनिज भंडार के आधार पर चौथा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? चौथा जो बड़ा राज्य है वो आपका गोवा है और गोवा में उत्पादन क्या है? 13.15% तक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी तरह भारत में लौह खनिज भंडार के आधार पर पांचवा सबसे बड़ा राज्य कौन सा होगा? पांचवा सबसे बड़ा राज्य आपका झारखंड है और उत्पादन की दृष्टि से 10.10% तक यहाँ पर लौह अयस्क का उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उड़ीसा में किन जिलों में हेमेटाइट लौह खनिज भंडार पाए जाते हैं? ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन फिर भी आपको याद होना चाहिए। उड़ीसा में किन जिलों में हेमेटाइट लौह खनिज भंडार पाए जाते हैं? किन पे पाए जाते हैं? मयूरभंज, गुरु महिषिनी, सुलेपात, बादाम पहाड़, ये मयूरभंज जिले में पाए जाते हैं। क्योंझर में बांसपानी, ठकुरानी और किरुबुरु ये क्षेत्र हैं और एक सुंदरगढ़ जिला। ये जो तीन जिले हैं मयूरभंज, क्योंझर और सुंदरगढ़, इन तीनों में ये हेमेटाइट लौह खनिज अयस्क पाए जाते हैं। जिसमें मयूरभंज का जो क्षेत्र है वो गुरु महिषिनी, सुलेपात और बादाम पहाड़ हैं और क्योंझर जिले के अंदर बांसपानी, ठकुरानी और किरुबुर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उड़ीसा से लौह अयस्क का निर्यात किन बंदरगाहों से किया जाता है? ये काफी इंपॉर्टेंट है। उड़ीसा से लौह अयस्क का जो निर्यात किया जाता है वो कौन से बंदरगाह हैं, कौन से बंदरगाह पास हैं? विशाखापट्टनम और पारादीप जो बंदरगाह है वहाँ से यहाँ पर लौह अयस्क का निर्यात किया जाता है। तो निर्यात यानी जापान और अन्य जो देश हैं उनको यहाँ से निर्यात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर्नाटक में किन जिलों में हेमेटाइट लौह खनिज भंडार पाए जाते हैं? कर्नाटक जिसमें कि द्वितीय सबसे ज्यादा लौह खनिज पाए जाते हैं, लौह अयस्क पाए जाते हैं हमारे देश में, <clears throat> तो उसमें सबसे ज्यादा किन जिलों में पाए जाते हैं कर्नाटक के? तो वह हैं बेल्लारी, चिकमंगलूर, चित्रदुर्ग और शिमोगा। बेल्लारी, चिकमंगलूर, चित्रदुर्ग और शिमोगा के अंदर कर्नाटक में, कर्नाटक के जो जिले हैं ये चार, उसमें हेमेटाइट लौह खनिज पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कर्नाटक में प्राप्त लौह अयस्कों का शोधन मुख्यतः किन कारखानों में किया जाता है? कर्नाटक में जो प्राप्त लौह अयस्क हैं उनका शोधन मुख्यतः किन कारखानों में किया जाता है? तो वो आपके भद्रावती और विजयनगर कारखाने हैं। भद्रावती और विजयनगर कारखानों में इस लौह अयस्कों का शोधन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में किन हेमेटाइट जिलों में, सॉरी ये है किन जिलों में हेमेटाइट लौह अयस्क के भंडार पाए जाते हैं? छत्तीसगढ़ में किन जिलों में हेमेटाइट लौह अयस्क के भंडार पाए जाते हैं? तो किन में पाए जाते हैं वो? बस्तर, दुर्ग, दांतेवाड़ा, बिलासपुर और राजनंदगांव में इस प्रकार के हेमेटाइट प्रकार के जो लौह अयस्क हैं वो सर्वाधिक छत्तीसगढ़ में पाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में किन स्थानों से हेमेटाइट लौह अयस्क के भंडार प्राप्त हुए हैं? हेमेटाइट लौह अयस्क के जो भंडार हैं और छत्तीसगढ़ में किन स्थानों से प्राप्त हुए हैं? तो जिले आपने अभी देखे थे। अब इसमें स्थानों की बात करें तो धल्ली, राजहरा श्रेणी, बेलाडीला क्षेत्र, रावघाट क्षेत्र और जगदलपुर क्षेत्र। इसमें बेलाडीला जो क्षेत्र है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। एशिया में लौह अयस्क की सबसे बड़ी खान कौन सी है? एशिया में लौह अयस्क की सबसे बड़ी खान कौन सी है? तो वो है आपकी बेलाडीला क्षेत्र। बेलाडीला क्षेत्र है जो एशिया में, पूरे एशिया में लौह अयस्क की सबसे बड़ी खान। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में पाए जाने वाले लौह अयस्क का शोधन मुख्यतः किन कारखानों में किया जाता है? छत्तीसगढ़ में पाए जाने वाले लौह अयस्क का शोधन मुख्यतः किस कारखाने में किया जाता है? तो वो आपका भिलाई जो कारखाना है वहां पर इनका सर्वाधिक शोधन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, छत्तीसगढ़ में अतिरिक्त लौह अयस्क को किस देश को निर्यात किया जाता है? देखिए छत्तीसगढ़ में अतिरिक्त लौह अयस्क का मतलब क्या है? इसमें जो छत्तीसगढ़ में जो लोहा पाया जाता है उसका भिलाई जो कारखाना है उसमें मैक्सिमम का शोधन हो जाता है, लेकिन फिर भी बहुत सारा लोहा जो बच जाता है उसको निर्यात कर दिया जाता है। ठीक है, तो किस देश को निर्यात किया जाता है? तो वो आपको सामान्य तौर पर जापान को हमारा लोहा सर्वाधिक जाता है और विशाखापट्टनम बंदरगाह द्वारा इसको भेजा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गोवा में किस प्रकार के लौह अयस्क पाए जाते हैं? गोवा में किस प्रकार के लौह अयस्क पाया जाता है? देखिए, हमारे देश में मैक्सिमम हेमेटाइट प्रकार का पाया जाता है और बहुत अच्छी मात्रा में उसमें लौह अंश भी होता है और वो अच्छी क्वालिटी का लोहा होता है। लेकिन जो गोवा है उसमें बहुत हल्की क्वालिटी के लोहा के जो स्वरूप हैं वो मिलने, देखने को मिलते हैं। लिमोनाइट है, लेटेराइट है, सीडेराइट है, ये बहुत कम गुणवत्ता वाले लोहा अयस्क हैं और ये मैग्नीज के साथ मिश्रित अवस्था में मिलते हैं। तो ये हल्की क्वालिटी के या फिर कहें निम्न प्रकार के लोहा अयस्क माने जाते हैं, जो कि गोवा में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गोवा में लौह अयस्क के भंडार किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? गोवा में जो लौह अयस्क के भंडार किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो गोवा में आपका पेरना आदेल, वाले अनेड़ा, कदनेम सुरला, तोसिल्ला बोरगाडोर क्षेत्र, ये सभी क्या हैं? यह गोवा में लौह अयस्क के भंडार क्षेत्र हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, गोवा में प्राप्त संपूर्ण लोहे को किस बंदरगाह से निर्यात किया जाता है? देखिए, गोवा में जो लोहा है वो बहुत हल्की क्वालिटी का होता है, तो इसलिए प्रयास किया जाता है कि वो पूरी तरीके से निर्यात कर दिया जाता है। तो उसमें जो मैक्सिमम जो निर्यात होता है तो वो किस मार्ग से होता है? मार्म गोवा जो बंदरगाह है, यहाँ से संपूर्ण लोहे को निर्यात कर दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, झारखंड में पाए जाने वाले लौह अयस्क हेमेटाइट व मैग्नेटाइट किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? झारखंड में पाए जाने वाले लौह अयस्क हेमेटाइट व मैग्नेटाइट किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? तो वो कौन कौन से क्षेत्र हैं? सिंहभूमि, पलामू जिलों के नोआमुंडी, गुआ व डाल्टनगंज क्षेत्र में ये पाए जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, झारखंड से प्राप्त लौह अयस्कों का शोधन किन कारखानों में किया जाता है? झारखंड से जो प्राप्त लौह अयस्क हैं उनका शोधन किन कारखानों में किया जाता है? तो आपका कुल्टी और बर्नपुर के जो कारखाने हैं वहां पर इसका शोधन किया जाता है। शोधन से आप निश्चित रूप से समझते होंगे कि लौह अयस्क से एक शुद्ध प्रकार से लोहा निकालना, इसको ही शोधन कहा जाता है, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सर्वप्रथम भारत के किस राज्य में लौह अयस्क के खनन का कार्य प्रारंभ हुआ था? ये क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है। सर्वप्रथम भारत में जो फर्स्ट टाइम जो लौह अयस्क का जो खनन स्टार्ट हुआ वो कहाँ पे हुआ था? तो वो आपका झारखंड के अंदर ही हुआ था, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के विदेशी व्यापार के अंतर्गत जो निर्यात होता है टोटल, विदेशी व्यापार के अंतर्गत जितना भी निर्यात होता है अलग अलग चीजों का, उसमें लौह अयस्क का एक अपना काफी बड़ा स्थान है। तो कौन से नंबर पे आता है, किस स्थान पर आता है ये? तो ये आपका तीसरे स्थान पे आता है, यानी तीसरा सबसे ज्यादा निर्यातित होने वाला विदेशी व्यापार के अंतर्गत तीसरा सबसे बड़ा जो पदार्थ है जो सबसे ज्यादा निर्यात किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तांबे के अयस्क भारत में किस रूप में प्राप्त होते हैं? तांबे के जो अयस्क हैं वो भारत में किस रूप में प्राप्त होते हैं? तो आपका धारवाड़ व अरावली श्रृंखला की जो कायांतरित चट्टानों की जो नसें हैं, नसों का मतलब जो छोटी छोटी नालियाँ, अंतर्भूमिगत जो नालियाँ बन जाती हैं, क्षेत्र बन जाते हैं, उनको बोलते हैं। तो चट्टानों की जो नसों के सल्फाइट और चारका पायराइट अयस्क के रूप में ये मिलता है। किस रूप में मिलता है? सल्फाइट व चारका पायराइट अयस्क के रूप में तांबा हमें देखने को भारत में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तांबे का उपयोग किस प्रकार के उद्योगों में किया जाता है? तांबे का उपयोग किस प्रकार के उद्योगों में किया जाता है? तांबे का उपयोग देखिए विद्युत उद्योगों में किया जाता है। आपको तार बनाते हैं, तारों में बहुत सारे आपने तांबे के तार देखे होंगे। बेतार उद्योग, बेतार उद्योग का मतलब जितने भी आपके सेंसर्स होते हैं उसमें सामान्य तौर पर क्या है कि इसकी कंडक्टिविटी, इसका मतलब विद्युत चालकता अच्छी होने की वजह से इसको सेंसर्स में बहुत यूज किया जाता है। तीसरा प्रशीतलक उद्योग, प्रशीतलक उद्योग जैसे आपके एसी वगैरह हो गया, फ्रिज हो गया, तो इसमें जो रॉड लगती है, एक नली लगती है, वो आपकी किसकी लगती है? तांबे की लगती है। तो इस प्रकार ये इन तीन उद्योगों में सबसे ज्यादा उपयोग इसका किया जाता है, विद्युत उद्योग, बेतार उद्योग और प्रशीतलक उद्योग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में तांबे का भंडार विश्व के तांबा भंडार का कितना प्रतिशत है? भारत में जो टोटल भंडार है भारत में, वो विश्व के तांबा भंडार का कितना प्रतिशत है? तो वो मात्र एक प्रतिशत है। ठीक है, भारत में जो टोटल विश्व का जो तांबा है वो मात्र एक प्रतिशत तांबा ही मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में प्राप्त तांबा किन क्षेत्रों से प्राप्त होता है? भारत में जो तांबा है वो किन क्षेत्रों से प्राप्त होता है? तो आपका मध्य प्रदेश जिसमें बालाघाट और बैतूल, झारखंड में सिंहभूमि, हजारीबाग और पलामू जिला, राजस्थान के अंदर झुंझुनू, अलवर, राजसमंद, भीलवाड़ा और उदयपुर जिले, आंध्र प्रदेश के अंदर गुंटूर तथा कुर्नूल और कर्नाटक के अंदर चित्रदुर्ग जिला, जहां पर तांबा हमें प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में तांबे की प्रसिद्ध खानें कौन सी हैं? भारत में तांबे की प्रसिद्ध खानें कौन सी हैं? तो कौन सी हैं ये? कोलिहान, मंथान, मौसाबानी, राखा, ये चारों क्या हैं? ये भारत की तांबे की प्रसिद्ध खानें हैं। ठीक है, और इनको आपको याद भी रखना है, ये काफी इंपॉर्टेंट होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में तांबे का खनन एकाधिकार किसे प्राप्त है? भारत में जो तांबे का खनन है, आपको पता है तांबा बहुत कम मात्रा में हमारे भारत में मिलता है, तो ऐसी स्थिति में जो एकाधिकार जिसे पाते हैं, यानी उसी के पास खनन का जो है एकाधिकार जिसे है, वो कौन सी है? एससीएल यानी हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड। एससीएल ये दोनों ही रूप में आता है, तो इसको आपको कॉम्पैक्ट रूप और आपका डिस्क्रिप्टिव रूप दोनों ही आपको याद रखना है। एससीएल और हिंदुस्तान कॉपर लिमिटेड ये आपका एक्सपेंडेड हो गया और एससीएल आपका शॉर्ट में हो गया। ठीक है, तो ये दोनों रूप में आता है, तो इस चीज की वजह से आपको दोनों ही तरीके से आपको याद करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राजस्थान में तांबे के भंडार किन क्षेत्रों में पाए जाते हैं? इसमें से क्वेश्चन काफी ज्यादा संभावना बनती है कि ये आते हैं। तो इस चीज, इस टेबल है, ये टेबल को मैंने क्वेश्चन के फॉर्मेट में लिखने का लिखा है, लेकिन फिर भी आपको इसको याद करना होगा। देखिए इसका आंसर क्या है। अजमेर के अंदर जो हनौतिया और सेवर है, क्या है? हनौतिया और सेवर, यहाँ पर तांबे के भंडार मिलते हैं। अलवर में भगौनी क्षेत्र में मिलते हैं। भीलवाड़ा के अंदर पुरदरीबा, बनेड़ा, देवपुरा और देवतलाई है क्षेत्र हैं जहाँ पर तांबे के वो मिलते हैं। इसी तरह चित्तौड़ में वारी और अंकोला है। झुंझुनू में कोलिहान, बसवास, डोलामाला, चिचौली, टूंडा और अंकवाली हैं। राजसमंद के अंदर मजेरा, करौली, गोपापुरा और सिरोही है। गोलिया, पीपेला, देरी, बसंतगढ़ है सिरोही के अंदर, है ना। और उदयपुर में अजनी, बेदावल की पाल, चानी और नंदवेल और अंकोला है। ठीक है, तो ये इसमें आप ध्यान रखिएगा चित्तौड़ के दर पास जो चित्तौड़ में है वो अंकोला है और ये क्या है, उदयपुर के अंदर अंकोला है। यहाँ पे आ और ए की मात्रा का डिफरेंस है। इसी तरह यहाँ पे जब झुंझुनू की बात करें तो अंक वाली है इसमें, है ना। तो अंकोला कहाँ पे है? चित्तौड़ में। अंकवाली आपका झुंझुनू में और अंकोला उदयपुर में। तो इस तरीके से आपको ये तांबे के भंडार आपको पूरी तरह याद होने चाहिए। ठीक है, तो बच्चों इसी के साथ आपका इस वीडियो को मैं करता हूँ समाप्त, क्योंकि इसमें हो गए हैं पचास क्वेश्चन। तो मिलते हैं, उम्मीद करता हूँ कि नेक्स्ट पार्ट में ये चैप्टर हो जाएगा समाप्त। तो मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।